Hello my dear Jamia aspirants, MEDIA EXAMS के इस प्लेटफॉर्म पर मैं Hari Shankar Soni आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं Convergent Journalism के पेपर के पैटर्न की, सिलेबस की, लास्ट ईयर के कट ऑफ की, लास्ट ईयर क्वेश्चन क्या आए थे उसकी, ठीक है, सारी चीज़ें जो है बात इसमें वीडियो में आएगी। इसका इंटरव्यू भी होता है, पोर्टफोलियो भी होता है, वो कैसे होता है वो भी इस वीडियो में आएगा, ठीक है। और अगर आपको ये जानना हो कि Convergent Journalism क्या है, डेवलपमेंट कम्युनिकेशन क्या है, मीडिया गवर्नेंस क्या है, तो आई बटन में एक यूट्यूब वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, उसे जाके आप सबसे पहले ज़रूर देखें, ठीक है। तो Convergent Journalism की बात हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर आप Convergent Journalism में जाना चाह रहे हैं, अगर आपका मन हो गया है, तो पहले तो फॉर्म भर दो जाके जामिया का, ठीक है। I am twenty one में आएगा, इस बात का ध्यान रखना। रिटन एग्जाम इसका 200 नंबर का होता है, मेरिट 300 में से बनती है। वो कैसे? क्योंकि इंटरव्यू पोर्टफोलियो भी होता है। लास्ट ईयर 13 जून 2022 को इसका एग्जाम हुआ था। इस साल 17 अप्रैल को इसका एग्जाम हो रहा है, MA mass communication वाले पेपर के दिन ही। मॉर्निंग में MA mass communication का पेपर है 17 अप्रैल को, और उसी दिन सेम डे जो है 2:30 बजे से 5:30 बजे तक ये जो है आपका कन्वर्जेंट का पेपर भी होना है। इस पेपर के जो जनरल इंस्ट्रक्शन है वो ये है। इससे पहले एक ज़रूरी बात ये कि रिटन एग्जाम जो है 3 घंटे का होता है, इसको भी नोट कर लिया आप। तो जनरल इंस्ट्रक्शन ये है कि फ़ोन नहीं लेके जाना है, चीटिंग नहीं करनी है, ठीक है, रोल नंबर लिख देना है, ये सब। अब मेन इसके पैटर्न की बात हम सबसे पहले करते हैं कि इसका जो पैटर्न है वो क्या है, यहाँ से हम देखते हैं, ठीक है, कि पैटर्न क्या है इस पेपर का। तो जैसे मैंने कहा कि 200 नंबर का रिटन टेस्ट है, लेकिन जो आपका मेरिट बन रही है, जो आपकी मेरिट बन रही है वो 300 में से बन रही है। 200 नंबर का जो रिटन पेपर है उसमें क्या है, 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और बाकी एक सौ अस्सी नंबर का लिखने वाला ही पार्ट है। तो ये जो रिटन टेस्ट है वो कितने में डिवाइड हो जाता है, Part A और part B में। Part A में आपका हो गया 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, part B में हो गए 180 नंबर के 4 सेक्शन में डिवाइडेड क्वेश्चन। वो 4 सेक्शन कौन-कौन से होते हैं, किस तरीके से होते हैं, इसी वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। इंटरव्यू 45 नंबर का होता है, पोर्टफोलियो 55 नंबर का होता है। पोर्टफोलियो इंटरव्यू के बारे में भी जो चीज़ें हैं मैं फर्दर आपको डिस्कस करूंगा, लेकिन अभी यहाँ जैसा कि आपने इतना समझा कि Part A और part B, ठीक है, इतना समझा, तो Part A की जो 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने हैं वो कहाँ किस सेगमेंट से आने हैं, ठीक है। तो अगर आप इसको ठीक से देखोगे तो इसमें सब कुछ है, कुछ भी छूट छूट ही नहीं रहा। ये छह वर्ड में इसने सब कुछ लिख दिया। जीके में अपने आप में सब चीज़ें आ जाती है। रीजनिंग का भी कह रखा है, लेकिन रीजनिंग से क्वेश्चन आमतौर पे वैसे नहीं आते हैं, जो आपके लिए जैसे सी यू ई टी की जो Part A की रीजनिंग है वैसी रीजनिंग यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो जीके में अपने आप में सब कुछ आ जाता है, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, जियोग्राफी सब कुछ ही आ जाता है। इलेवेंथ क्लास की जो एन सी आर टीज़ हैं वो सारी आ जाती है, ठीक है। मीडिया इंडस्ट्री से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। नेशनल एंड इंटरनेशनल हिस्ट्री, देखो इंटरनेशनल हिस्ट्री आप कट करके चलिए, आपसे नहीं पूछी जाएगी। इंटरनेशनल हिस्ट्री का मतलब ये हो जाता है कि भाई यूएसए कब जो है इंडिपेंडेंट हुआ था, फ्रांस, जर्मनी, इन सब का जो एकीकरण जिसे हम कह सकते हैं यूनिटाइजेशन जो है कब हुआ था, ठीक है। जो हम कह सकते हैं रेनेसा, रेनेसा पे जो है क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आमतौर पे नहीं पूछे गए हैं। आप नेशनल हिस्ट्री में भी जो है फ्रीडम स्ट्रगल वाला पार्ट करके जाइए, मोस्टली वही आपसे पूछा जाता रहा, वही पूछेंगे, ठीक है। तो मीडिया इंडस्ट्री से क्वेश्चन बनता ही है। नेशनल में आप फ्रीडम स्ट्रगल वाला जो पार्ट है हमारी हिस्ट्री का वो आप करके जाइए। जनरल नॉलेज से भी आप जो है इलेवेंथ क्लास की जो एन सी ई आर टीज़ हैं, वैसे तो आपको वो पढ़नी होती है, लेकिन आप लास्ट टाइम में उसे मत उठाना, जिन्होंने पढ़ी है वो ठीक है, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, ठीक है, क्योंकि इतना टाइम आपके पास नहीं है। इलेवेंथ क्लास की इन्वायरमेंट की एन सी ई आर टी है, जियोग्राफी इलेवेंथ क्लास के साथ पॉलिटिकल साइंस की है, ठीक है, और इकोनॉमी की है, ऐसी एन सी ई आर टीज़ पढ़ने से आपकी जी के ठीक हो जाती है। बाकी लूसेंट वगैरह की जो बुक आती है, ठीक है, लूसेंट भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इस सेगमेंट से नहीं है। रीजनिंग आपको अगर आपको आती है उतनी करके जाइए। लास्ट टाइम में अगर आप केवल आप इसी पेपर के लिए तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको रीजनिंग पढ़ने के लिए लास्ट टाइम में रिकमेंड नहीं करूँगा। फिर ये वाला ले लेते हैं नेशनल इंटरनेशनल टॉपिक्स के बारे में अगर हम बात करें तो जैसे कि पिछले साल जापान के पीएम जो है नए बने, ऑस्ट्रेलिया के नए बने, ठीक है, फ्रांस के फिर से इलेक्ट हो गए, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन जो है यहाँ पे हो जाते हैं। इसराइल के अंदर बहुत ही पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी जो है कायम है, तो उस पर क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। रसिया यूक्रेन अपने आप में है ही है, ठीक है, अफगानिस्तान तालिबान अपने आप में है ही है, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन इस पर डेफिनेटली बन सकते हैं। फिर मैं यहाँ पे फाइन आर्ट और कल्चर को मिला के ये कहूँगा कि एक इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी है, इसको लेकर वहाँ से कुछ क्वेश्चन आपको जो है यहाँ पे आपको डायरेक्टली मिल जाएंगे। और लिटरेचर और लैंग्वेज से क्वेश्चन ज़रूर आएंगे, बुक्स के ऑथर्स के नाम, कुछ फेमस बुक जो रही है वहाँ से आ सकते हैं, ठीक है। लिटरेचर में यहाँ पर जो पार्ट है लिटरेचर एंड लैंग्वेज का, यहाँ पे प्राइस जो है मैटर करता है। मैं आपको एमसीक्यूज दिखाऊंगा, एमसीक्यूज के टॉपिक्स दिखाऊंगा कि लास्ट ईयर कौन से आए हैं, तो ये मैटर करता है, ठीक है। तो ये ओवरऑल आपका सिलेबस था Part A का। अब Part B की भी बात हम करते हैं। Part B पूरी तरीके से डिस्क्रिप्टिव है, ठीक है। इसके अंदर जो है टोटल चार सेक्शन आपके बन जाते हैं, ठीक है। Section A B C D करके, ए बी सी डी, किस सेक्शन में किस किस तरह का क्वेश्चन है मैं थोड़ा सा आगे डिस्कस करने वाला, लेकिन ये इस तरीके से जो है Part B के ऐसे आपको चार सेक्शन देखने को मिलेंगे। लगभग इसका 50% पैटर्न फिक्स है, वो चेंज नहीं हो रहा है पिछले कई सालों से। क्या पैटर्न है मैं आपको इसमें दिखा दूंगा, ठीक है। और यहाँ से जो क्वेश्चन है, जो इसका सिलेबस है वो क्या है, तो इसमें देखो कि एक तो जो मीडिया सेगमेंट है, ठीक है, उसका जो करंट सिनेरियो है वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। जैसे कि आप फिक्की की रिपोर्ट को अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं, जिसमें आपको करंट सिनेरियो पता चलेगा कि कौन सा सेगमेंट कितना बड़ा है और किस ग्रोथ रेट के साथ में जो है आगे बढ़ रहा है, जिससे आपको कंटेंट मिलेगा, अच्छा कंटेंट मिलेगा लिखने के लिए, ठीक है। बाकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जो चैनल्स हैं उसका एनालिसिस करना आपको आना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक में और प्रिंट में किस तरह के डिफरेंसेस है वो आपको करना आना चाहिए। कॉरपोरेट का जो मीडिया पर इम्पैक्ट है उस पर क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो सोशल मीडिया का जो इम्पैक्ट है लोगों पर उस पर क्वेश्चन आ सकते हैं। सोशल मीडिया के यूज़ पे आ सकते हैं, मिस यूज़ पे आ सकते हैं, ठीक है। प्रिंट से आगे जो निकला इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक से जो है कैसे डिजिटल मीडिया आगे निकल जाएगा, इसको लेकर जो है आपकी एक दिमाग में एक पिक्चर जो है क्रिएट होनी चाहिए, ठीक है। आपको समझ में आना चाहिए कि आज जो है मीडिया कितने फॉर्म्स हैं, ठीक है, कौन सा जो सेक्टर है किस लेवल का है। ये अगर आपके दिमाग में पिक्चर क्लियर है तो इसके जो आंसर आप हलवा है कुछ नहीं है, ठीक है, आराम से लिख के आ सकते हैं। और लिखने से बड़ी चीज़ है लिखने का पैटर्न आपको पता होना चाहिए, प्रैक्टिस ज़रूर करके जाइए। मैं ये नहीं, बिल्कुल ही मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आपने सिलेबस देख लिया, पढ़ा, बहुत खूब पढ़ा, बस लिखेंगे बस एग्जाम वाले दिन, तो उस दिन आप सब कुछ गड़बड़ है, ठीक है। यहाँ राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरिट वाला मामला बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही हार्ड जो है कॉपी चेक होती है यहाँ पे। यहाँ लिखने के नंबर नहीं है, अच्छे से सही तरीके से अगर आपका क्वेश्चन का आंसर आ रहा होगा, क्वेश्चन का आंसर है तो उसमें नंबर है। आपने लिखा पूरा पूरा क्वेश्चन का आपको लग रहा है कि आपने आंसर दिया, ठीक है, लेकिन वो सही पैटर्न में नहीं है, सही फॉर्मेट में नहीं है, तरीके से नहीं लिखा है, क्रिएटिविटी नहीं है, कॉन्सेप्ट ठीक नहीं है, फैक्चुअल मिस्टेक है, तो वो किसी काम का नहीं है, केवल लिखने के नंबर नहीं है। ये कंपटीशन एग्जाम है, ग्रेजुएशन का एग्जाम नहीं है, उसमें डिफरेंस करके चलना तो तो फिर ठीक रहेगा, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। और यहाँ पर इंग्लिश ग्रामर भी आपके आएगी, ठीक है, part B में इंग्लिश ग्रामर के भी क्वेश्चन है, मैं दिखाऊंगा कि कौन से किस तरह के क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो ये है Part A और part B का आपने अभी तक क्या देखा, सिलेबस देखा। और मैं यहाँ पे आपको सबसे पहले पोर्टफोलियो का भी बता देता हूँ आगे डिस्कस करने से पहले कि पोर्टफोलियो बनाना होता है। अगर आपने रिटन एग्जाम क्रैक कर लिया तो आपका जो है नाम आता है किस चीज़ के लिए, पोर्टफोलियो सबमिट करने के लिए, और इंटरव्यू इंटरव्यू के लिए जो है आपका बुलावा आता है, ठीक है। तो पोर्टफोलियो जो है आप अभी से तैयार कर सकते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पोर्टफोलियो में आता क्या है, एक लाइन में कहना हो कि आपकी जितनी भी अचीवमेंट्स हैं, चाहे वो मीडिया सेक्टर से हो चाहे मीडिया सेगमेंट से नहीं हो, तो किसी भी सेक्टर की कोई भी अचीवमेंट आप जो है पोर्टफोलियो में दिखा सकते हैं। आपका इन डिटेल सीवी या रिज्यूमे जो है पोर्टफोलियो है। भाई सीवी एक या दो पेज का होता है, सीवी या रिज्यूमे जो भी आप कहें वो एक या दो पेज का होता है, जिसमें ओवरऑल आप एक बार ब्रीफ में बताते हो कि आपकी ये अचीवमेंट्स हैं, आपका ये एक वर्क एक्सपीरियंस है, आपकी ये एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। लेकिन पोर्टफोलियो का मतलब होता है कि वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो आप बता ही दो, लेकिन फिर आपका जो वर्क है, जो आपने आज तक काम किया, जो अचीवमेंट्स हैं, वो आप डिटेल में बताते हो। जैसे कि अगर आपने कहीं कोई प्राइज़ जीता, ठीक है, आपने कोई डिबेट में हिस्सा लिया, तो फिर आपको जो है फर्स्ट प्राइज़ मिला, तो उस प्राइज़ की फ़ोटो के साथ में सर्टिफिकेट की फ़ोटो, भाई आप खड़े हो, प्राइज़ हाथ में है, आपको प्राइज़ दिया जा रहा है, उसकी फ़ोटो लगा दीजिए, साथ में सर्टिफिकेट की फ़ोटो। तो इस तरीके से पूरा डिजाइन करना होता है, पूरा लेआउट बनाना होता है, ठीक है, कि एकदम जैसे भाई एकदम शादी का एल्बम कैसे होता है, एकदम सजा धजा के, वैसे अपनी अचीवमेंट्स को एकदम सजा के जो है दिखाना होता है, देखो ये हूँ मैं, ठीक है। तो अपने आप को बढ़ा चढ़ा के जितना प्रेजेंट कर सकते हो आप करना होता है, ठीक है। छोटी मोटी अचीवमेंट्स है ना, वो भी खंगाल खंगाल के लाइए और पोर्टफोलियो भरिए, कम से कम तीस एक पेज का पोर्टफोलियो बना डालिए, ठीक है। लेकिन एक तरीके से होना चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ ये कहूँगा कि जितनी भी अचीवमेंट्स है, पहले तो आप इकट्ठा करो कि है क्या, सारा सब कुछ जो है डिजिटल वे में उसको डालो, ठीक है। जितने सर्टिफिकेट है उसे अच्छे से स्कैन करो, स्कैन करने के बाद उसे डिजिटल फॉर्मेट में लेके आओ। आपके जितने प्राइजेस हैं उसके साथ में फ़ोटोज़ तो आपकी डेफिनेटली होगी, उन फ़ोटोज़ को जो है इकट्ठा करो एक ही जगह पे, ठीक है। और सीवी तो आप सब लोगों का बनाया हुआ होगा, उसको भी जो है लेके आओ, ठीक है। और आप अपना नाम अपनी डिटेल के साथ में सबसे पहले फ्रंट पेज बनाओ कि मेरा जो है पोर्टफोलियो का ऐसा फ्रंट पेज है, और धीरे धीरे करके जो है उसे एक बार जैसा आपको समझ में आए फर्स्ट टाइम उस तरीके से उसको सेट करो, ठीक है। एक बार बन जाने के बाद में दिमाग खुलता है कि अच्छा इसको मैं पहले लगा सकता हूँ, इसको बाद में लगा सकता हूँ, इन चार अचीवमेंट्स को साथ में लगा दूँ, इसको हटा दूँ, इसको लगा दूँ, ऐसे करके जो है आपका पोर्टफोलियो धीरे धीरे करके सेट होता है। अब हम देख लेते हैं कि इसमें लिखा हुआ क्या है। ये तो मैंने अपनी ओर से बता दिया, ठीक है, जो कि प्रैक्टिकल बात है। अब इसमें जो लिखा हुआ है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो, प्रूफ ऑफ प्रोडक्शन, किसी भी तरह का प्रोडक्शन वर्क हो, ऑडियो में, विजुअल में, मीडिया बेस्ड, वो तो आपको प्रेजेंट करना चाहिए। अगर वो आप करोगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, और वो अगर आपने नहीं किया तो अब कर लो भाई। किसी जगह पे आर्टिकल लगाना, ठीक है, किसी न्यूज़ पोर्टल पे अपना आर्टिकल पब्लिश करवाना आज के टाइम में कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। आपके जानने में कोई तो कोई होगा ही, ठीक है, नहीं होगा तो बहुत से ऑनलाइन पोर्टल्स हैं, आप उन्हें खोजिए, उनको पर्सनली मैसेज कीजिए, उनका लिंक वगैरह आपको ईमेल वगैरह कुछ ना कुछ मिल जाएगा। बताइए कि ये मेरा आर्टिकल है और मैं पब्लिश करवाना या करवाना चाहती हूँ, इस तरीके से जो है भेजिए, वो पब्लिश कर देंगे और उसका लिंक जो है पोर्टफोलियो में आपको डाल देना है, ठीक है।
मैं यहाँ बिल्कुल नहीं कहूँगा कि बहुत बड़े बड़े जो पोर्टल्स हैं, बहुत बड़ा आप चाहते हो कि भाई मेरा तो जो है दैनिक भास्कर में एडिटोरियल पेज पे ही जो है मेरा आ जाए, मेरा तो टाइम्स नाउ में आ जाए, तो वो तो होगा नहीं, ठीक है। तो उतना सो, नहीं सोचना है आपको। लेटर टू एडिटर भी अगर आपने लिखा है ना तो वो भी यहाँ काम करेगा, ठीक है। कोई भी आपके यहाँ लोकल न्यूज़पेपर भी अगर छप रहा है, रेप्यूटेटेड होना चाहिए, ठीक है, थोड़ा बहुत, ठीक है, तो उसका भी जो है क्लिपिंग वगैरह सब कुछ आप डाल ही सकते हो। तो जितना भी आपके पास इकट्ठा है डेटा सब कुछ डाल दो इसके अंदर। पार्टिसिपेशन कहीं भी किया हो, स्कूल में अगर आपने किया हो, हाँ बिल्कुल स्कूल लेवल पर जो भी अचीवमेंट्स वगैरह आपकी है वो सब काम आ जाएगी। किसी एनजीओ के साथ में जुड़े हुए हैं, ठीक है, एनसीसी वगैरह के साथ में जुड़े हुए हैं, उसके अंदर कुछ मिला है वो सब काम आएगा, ठीक है। इंटर्नशिप की है, कोई वर्क एक्सपीरियंस है, कहीं जॉब वगैरह की है, वो भी आपको डिटेल डालनी है। तो मतलब सीवी तो है ही है, ये सीवी में प्लस है, इन डिटेल सीवी आपका पोर्टफोलियो है, ठीक है। पार्टिसिपेशन, जैसे आपने स्पोर्ट्स में अगर कुछ किया है तो लेके आइए, बिल्कुल स्पोर्ट्स वाला आप डाल सकते हो। म्यूजिक में किया है, पेंटिंग में किया है, डिबेट में किया है, थिएटर में किया है, कुछ भी किया है, सब कुछ डाल सकते हो, ठीक है। कोई भी ऑनलाइन वर्क आपने किया है, अपना खुद का ब्लॉगिंग वगैरह करते हो, यूट्यूब चैनल भी बना रखा है बहुत से लोगों ने, तो डाल दो उसका लिंक, ये देखो ये मेरा ये है, ठीक है। तो ये था पोर्टफोलियो का। अब था इंटरव्यू, अब है इंटरव्यू, ठीक है। कह रखा है कि 10 से 20 मिनट चलेगा इंटरव्यू, ठीक है। तो इंटरव्यू के अंदर जो है क्या सब कुछ होता है, देखो ऐसा होता है कि सबसे पहले सेल्फ प्रिपरेशन होती है, अपने आप पे आप काम करते हो। बाकी टॉपिक्स पर तो काम करना ही करना है, लेकिन सबसे पहले अपने आप पे काम करना कि आप अपने दिमाग में विजुअलाइज करो कि जैसे ही मुझे कहा जाएगा कि इंटरव्यू देने के लिए चलिए अंदर, तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, क्या करूँगी। नॉक करेंगे दरवाजे को, खुला होगा तो एक बार रुकेंगे और सर से परमिशन लेंगे, फिर भी कम परमिशन लेना ही लेना है, ठीक है। मैं आई कम इन सर, ठीक है। तो कम इन करके बाद में वो कहेंगे कि बैठो, तो बैठना है, ठीक है। बैठने के बाद आई कांटेक्ट बनाए रखना है, जो भी प्रोफेसर आपसे बात कर रहा है उसकी तरफ देखना है, यूँ नहीं कि ऐसे हाँ सर बताइए क्या हुआ, तो ऐसे नहीं करना है, ठीक है। तो अपना नाम ठीक तरीके से बताना है। और अपने आप पे काम करने का मतलब ये भी है कि आप जिस स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, जिस डिस्ट्रिक्ट से, जिस सिटी से बिलोंग कर रहे हो, उसके बारे में बहुत अच्छी जानकारी हो। अपने एरिया के बारे में जानकारी होने से मतलब है कि वहाँ कर वहाँ आजकल जो है किस तरीके की जो है प्रॉब्लम्स हैं। जैसे कि मैं जिस जिस जगह से बिलोंग कर रहा हूँ, अगर मेरा इंटरव्यू आज चले तो मुझे ये बताना होगा कि मेरा जो एरिया है वो आंदोलन कर रहा है किस चीज़ के लिए, डिस्ट्रिक्ट बनाए जाने के लिए, ठीक है। तो आप बता सकते हो कि मेरे यहाँ पे जो है, मेरे एरिया में रेप के जो आ, जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, हमारे यहाँ पे जो है बहुत ड्रोट हो रखा है, सूखा पड़ रखा है, आ, पानी की कमी है या फिर बाढ़ बहुत आती है, जो भी आपके एरिया की कमी हो, तो अपने एरिया के जो इश्यूज़ हैं, जो समस्याएं हैं, उनके नोट्स बना लो, क्योंकि ये आमतौर पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपके एरिया में कौन सी पांच बड़ी समस्याएं हैं और उसको कैसे आप हल कर दोगे, ठीक है। तो अपने आप पे आपने काम किया कि आप कैसे एंट्री करोगे, अपने बारे में कैसे बताओगे, अपने एरिया के बारे में कैसे बताओगे, अपनी स्टेट की पॉलिटिक्स के बारे में कैसे बताओगे, आपकी स्टेट में किसकी गवर्नमेंट है, पहले किसकी थी, बड़े एरिया आपके एरिया से कौन सा बड़ा नेता है, आपके एरिया से कौन सा बड़ा जर्नलिस्ट है, ऐसे क्वेश्चन जो है आमतौर पे पूछे जाते हैं, ठीक है। अब हम इसके हिसाब से भी बात कर लेते हैं, ठीक है, कि knowledge of the contemporary political, social, cultural, economic issues, आजकल जो भी चल रहा है, जो भी चीज़ें हो रही है, तो उसके बारे में पता होना चाहिए, जिसको कैसे कवर करोगे। बस एक ही तरीका है, न्यूज़पेपर पढ़िए डेली बेसिस पे। अगर आप डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और जो अभी मैंने कुछ चीज़ें बताई वो आपने कर ली, तो आपका इंटरव्यू डन है, कोई रोक ही नहीं सकता, आपकी इंटरव्यू की तैयारी हो गई, कुछ नहीं है अब, ठीक है। फिर भी पढ़ लेते हैं, मीडिया सेगमेंट के भी बारे में जानकारी होनी चाहिए कि आजकल चल क्या रहा है। जैसे कि एनडीटीवी का केस आपने देखा, ठीक है भाई, कौन हो गया है मालिक, कौन था, कौन हो गया, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आ, जैसे कि हम ये भी बात कर सकते हैं कि कॉरपोरेट के इम्पैक्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए कि मीडिया पर जो है कॉरपोरेट कॉरपोरेट के इम्पैक्ट की बात हो रही है, तो आप उसे कैसे प्रेजेंट करेंगे, ठीक है, वो अच्छा है कि बुरा है, ये भी आपसे पूछ सकते हैं। फिल्म फिक्शन हो या नॉन फिक्शन की हो, जैसे कि पठान अभी आई थी, एक फिक्शन फिल्म है, ठीक है। गंगूबाई काठियावाड़ी करके एक मूवी आई थी, वो नॉन फिक्शन फिल्म है, ठीक है। तो नॉन फिक्शन मतलब कि जो रियल इंसिडेंट्स बेस्ड होती है, फिक्शन मतलब कि पूरा ही फिक्शन है, पूरा ही मतलब कल्पना है, कुछ नहीं है और, ठीक है। तो पठान फिक्शन वाली फिल्म हो गई, नॉन फिक्शन वाली हो गई। तो ये कह रहे हैं कि फिल्मों की नॉलेज आपकी होनी चाहिए, उसके ऊपर हम इंटरव्यू में बात करेंगे, ये आपके ऑफिशियल सिलेबस में इंटरव्यू के अंदर लिखा है। तो कहा है तो मूवीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना, क्योंकि पठान तो वैसे भी आजकल पता है कहाँ है, मुझे बताने की ज़रूरत है नहीं, तो पूछा जा सकता है। और जिस सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन की है उस सब्जेक्ट के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए। जैसे कि मेरा इंटरव्यू था तो सर ने मुझसे पूछा कि एटीसी के अंदर जो है कौन सी आ, कौन से बेनिफिट्स जो है मिलते हैं, ठीक है। तो मैंने बताया कि सर एटीसी के अंदर ये ये बेनिफिट्स हैं। तो वैसे ही मान लीजिए आपने बीएससी की है, बीसीए किया है, बीबीए किया है, बीए किया है, B.Com किया है, जो भी आपने ग्रेजुएशन में किया है, जो आपके कोर सब्जेक्ट्स रहे हैं उनके बारे में आप थोड़ा सा फिर से एक बार रिवाइज करके जाना इंटरव्यू में जाने से पहले।
और इस पॉइंट का क्या मतलब है कि विजुअलाइजेशन की स्किल होनी चाहिए, क्रिएटिव एप्टीट्यूड होना चाहिए। इसमें दरअसल ये होता है कि मान लीजिए आपने ये कहा कि मैं यूपी से हूँ और इस इस क्षेत्र से हूँ, तो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि अगर आपको जो है यूपी का एजुकेशनल मिनिस्टर बना दे तो आप क्या रिफॉर्म करोगे, तो आपने कहा कि अच्छा ये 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 कर दूंगा, ठीक है। जैसे कोई बिहार से है तो बिहार से उसको कह दे कि आपको अगर एजुकेशनल मिनिस्टर बना दे तो आप कहोगे कि सर जो ग्रेजुएशन तीन साल की पाँच साल में हो रही है, मैं बन जाऊंगा तो छः महीने में करवा दूंगा, ठीक है। तो उस हिसाब से आपको जवाब देना है जैसे भी आप करना चाहेंगे, ठीक है, कि तीन साल की ग्रेजुएशन जो पाँच साल में आजकल हो रही है बिहार में, कितने दिन में करवा देंगे, छः महीने में करवा देंगे, ठीक है। तो जैसा आप जवाब देना चाहें आप दे सकते हैं। भाई तीन का तीन में ही करवाना है, छः का मत बोल देना, तो इतना सुधार नहीं करना <laughs> ठीक है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस आपकी कैसे रहती है, इंटरव्यू कैसे दे रहे हो आप, ठीक है, आई कांटेक्ट आपका कैसा है, बिहेवियर कैसा है, बोलने में आप कैसे हैं, आप बहुत ज़्यादा नर्वस हो गए हैं या फिर आप कॉन्फिडेंट है, ठीक है, इन सब चीज़ों के भी जो है इंटरव्यू में नंबर आप सबको पता है कि होते हैं। और ओवरऑल आपका ये सिलेबस है जिसे आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट ईयर की कट ऑफ की बात कर लें तो जनरल के लिए 190 थी, तो जनरल और, और मुस्लिम में जो डिफरेंस है वो आपका ये है। फिर मुस्लिम ओबीसी का और ये सब आप देख सकते हो, ठीक है, कि ये कट ऑफ रहती है। लेकिन आप टारगेट लेके चलिए कि 200 नंबर बना सकें आप 300 में से, ठीक है, ताकि आप सेफ रह सकें। इन टॉपिक्स पर जो है आमतौर पर क्वेश्चन पूछे, मतलब अभी हमने ये सिलेबस तो देखा Part A का, लेकिन ये ऐसे क्वेश्चन, ये टॉपिक हैं ये आ ही रहे हैं। जैसे कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पर जो है क्वेश्चन आ रहा है, तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उनको लेकर हर एक जानकारी जो है आपके नोट्स में होनी चाहिए, ठीक है। और जैसे कि इन्वायरमेंट से लेकर भी जो है क्वेश्चन है, ठीक है, कौन सा ऑफिशियल एनिमल है किस स्टेट का, यूटी का, इस पर भी जो है क्वेश्चन बन रहे हैं। नोबेल प्राइज़ हो, पुलित्जर प्राइज़ हो, सार्क जैसी ऑर्गेनाइजेशन हो, ठीक है। तो अब मैं ये चीज़ ज़रूर कह सकता हूँ कि आईआर है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत इजी भी है याद करना, समझना, ठीक है। तो ये आप कहीं से भी मत छोड़िए, जितने भी बड़े और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं उनको आप अपना अच्छे से मतलब कह सकता हूँ कि नोट्स में बना के रखो। जैसे यूएन कर लिया, डब्ल्यूटीओ कर लिया, जी ट्वेंटी कर लिया, सार्क कर लिया, बिम्स्टेक कर लिया, ये सब चीज़ें जो है जितना भी है वो सब कुछ करके जाइए, जिससे आपके जो है एग्जाम में आईआर से कम से कम नंबर नहीं कटने चाहिए। और जो बड़े-बड़े इंटरनेशनल और नेशनल लेवल के प्राइजेस होते हैं, ठीक है, उन सबको भी करके जाइए। ये वो क्वेश्चन हैं जहाँ से मतलब ये वो टॉपिक हैं जहाँ से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे और आपको अच्छे खासे नंबर भी मिलेंगे और यहाँ पर पढ़ाई करने से आपको रिटर्न भी अच्छा मिलेगा। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जैसे कि मैं ये कहूँ कि इन्वायरमेंट जाके पढ़ो, तो वो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा तब जाके कोई क्वेश्चन सही होगा। इससे अच्छा आप आईआर पढ़ के जाओ जिसमें से पाँच सात क्वेश्चन आ ही रहे हैं हर साल, ठीक है, और थोड़ा सा पढ़ने से थोड़ा सा मतलब अगर आपने कवर कर लिया फिर भी आपके जो है आंसर सही हो जाएंगे, ठीक है। तो अब तक हमने जो है Part A देखा था, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सिलेबस क्या था वो देखा था, पोर्टफोलियो इंटरव्यू कैसे होता है वो भी हमने पहले ही देख लिया। लेकिन जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है जिससे आपका मैं कह सकता हूँ कि सिलेक्शन असल में यहीं से डिसाइड होता है, लिखने वाला जो पार्ट है, ठीक है, 180 मार्क्स का जो पार्ट है, ठीक है। तो रिटन एग्जाम में पार्ट सेकंड, ठीक है, जिसमें तीन सेक्शन है ए बी सी डी, ठीक है। तो यहाँ मैं सेक्शन ए आपको दिखा रहा हूँ, इसको आप ज़रा आराम से देखिए और पढ़िए, ठीक है। पॉज करके एक बार क्वेश्चन आप खुद से ज़रूर पढ़िए, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है ये तो देख लीजिए, लेकिन यहाँ पर ये भी देख लीजिए कि तीन क्वेश्चन करने होंगे और एक 25 नंबर का एक क्वेश्चन होगा। और अगर 25 नंबर का एक क्वेश्चन है तो आप मान के चलिए कि आपको 250 से 300 वर्ड्स इसके अंदर लिखने पड़ेंगे, ठीक है। बाकी जो स्पेस है वो प्रोवाइड होता ही है, ठीक है, तो वो प्रोवाइड होगा आपको, जितना कॉपी में उतना ही लिखना है। लेकिन यहाँ से आप प्रिपरेशन के लिए मान सकते हैं कि 250 वर्ड्स के अं-, अंदर जो है आपको या 300 मैक्सिमम आपको मिल जाता है स्पेस, उसमें लिखना आंसर, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है वो आप देखिए क्या है, mainstream media coverage is impacting negatively. कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया कौन सी होगी, आपकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गई, कहीं ना कहीं प्रिंट भी आप कह सकते हो, ठीक है। तो मेन स्ट्रीम मीडिया पूरा का पूरा बात कर रहा है, ये केवल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात नहीं कर रहा, जो मेन नेशनल लेवल के चैनल्स हैं, न्यूज़पेपर है, ये उन सब की बात कर रहा है। वो क्या कर रहे हैं, इम्पैक्ट कर रहे हैं नेगेटिवली। किस चीज़ पर, हमारी एम्पैथी पर या फिर कंपेशन पे, हमारी जो संवेदनाएं हैं, जो हमारा इमोशन है, उसके साथ में कहीं ना कहीं जो है छेड़छाड़ हो रही है, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो इस पर्सपेक्टिव से जो है आपको इंटरनेशनल मीडिया और नेशनल मीडिया के ऊपर जो है कमेंट करना है, क्रिटिकली कमेंट करना है, उसे एग्जामिन करना है कि जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर वो किस तरीके से काम कर रहा है, वो आजकल किस तरीके की स्टोरीज़ बना रहा है। तो उनकी जो स्टोरीज़ है, उनके जो प्रोग्राम्स हैं, उनके जो कार्यक्रम हैं, उसका जो है एनालाइज करते हुए इसको आंसर करना होगा। तो पूरा आंसर मैं आपको यहाँ नहीं बताऊंगा, यहाँ मैंने आपको हिंट दिया है, क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो मल्टीनेशनल ओटीटी प्लेटफॉर्म के ऊपर भी जो है कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि क्वेश्चन पूछा गया है, और ये क्वेश्चन बेसिकली इंडियन ओटीटीज और इंटरनेशनल लेवल की जो ओ टी टीज़ है उनका कंपैरिजन है। जैसे कि नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम हर कोई जानता है, ये इंटरनेशनल लेवल पे काम कर रही है, लेकिन हमारे पास इंडियन ओ टी टीज़ भी है, जैसे कि वूट है, जियो सिनेमा है, ठीक है, एल्ट बालाजी है, ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि मैंने लास्ट ईयर फिक्की की रिपोर्ट ऑनलाइन भी पढ़ाई थी, यूट्यूब पर उसका वीडियो डाला था, ठीक है। मैं कह सकता हूँ कि ये पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है आप फिक्की की रिपोर्ट के बेसिस पे आराम से लिख सकते हो। आपकी अंडरस्टैंडिंग प्लस फिक्की की रिपोर्ट में जो डेटा आता है उसका अगर आपने मिक्स कर दिया, क्योंकि यहाँ आपको कंपैरिजन करने के लिए डेटा तो डालना पड़ेगा ना, पाँच सात नाम तो लिखोगे आप इंडियन ओ टी टीज़ के, उसके डेटा तो बताओगे कि वो किस लेवल पे ग्रोथ कर रहे हैं, आप डेटा तो बताओगे कि जो रीजनल लैंग्वेजेस में जो ओ टी टीज़ निकल के आ रहे हैं उनका लेवल क्या है, वो किस परसेंट से जो ग्रोथ कर रहे हैं उनका क्या सीन है, तो वो सब कुछ आपको उस तरह की रिपोर्ट्स में मिलता है। और वो अगर आपने पढ़ा तो ऐसे क्वेश्चन आपके लिए हलवा है और कुछ नहीं है। तो ये बेसिकली ये जो क्वेश्चन पूछा गया है इंटरनेशनल लेवल की जो ओ टी टीज़ है, जो रीजनल ओ टी टीज़ भी निकल के आ रही है, उनके बीच में कंपटीशन जो बन गया है उसके ऊपर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। थर्ड क्वेश्चन बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि जो वर्ल्ड वाइड अगर आप देखें, आप इंडिया में देख लीजिए, वर्ल्ड वाइड देख लीजिए, अमेरिका में देख लीजिए, जो मेन मीडिया हाउसेस हैं वो कॉरपोरेट्स के हाथों में जा रहे हैं, बिल, जो बिलीनियर्स हैं उनके हाथों में जा रहे हैं, उनका इन्वेस्टमेंट, उनकी शेयर होल्डिंग इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है। जैसे आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, जो आपके अमेजन के फाउंडर रहे हैं, सीईओ तो अभी नहीं है अमेजन के, ठीक है, जेफ बेजोस का, ठीक है, तो उनके पास द वॉशिंगटन पोस्ट, ठीक है, तो उन उसका एग्जाम्पल अगर आपने दिया कितना बड़ा बिलीनियर है जो एक टाइम पे फर्स्ट रैंक पर भी रहा है और किस पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मेन शेयर होल्डिंग जो द वॉशिंगटन पोस्ट की है कहीं ना कहीं जेफ बेजोस के हाथ में है। तो जो मीडिया है वो किसके हाथ में चला जा रहा है, बिलीनियर्स के हाथ में चला जा रहा है। तो उस चीज़ को लेकर जो है क्वेश्चन पूछा गया है। इस इस क्वेश्चन का आंसर तभी अच्छा हो सकता है जब आपको कुछ एग्जाम्पल पता हो कि कौन से ऐसे बिलीनियर्स हैं जिन्होंने बड़े बड़े चैनल्स को खरीदा है। एनडीटीवी इस साल हमारे इंडिया में एग्जाम एग्जाम्पल के तौर पे निकल के आया, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पर भी जो है आपके पास एग्जाम्पल होने चाहिए। तो इसके लिए आप अपनी रिसर्च जो है यहाँ पर ज़रूर करके जाएं, कौन से ऐसे बिलीनियर्स हैं जिन्होंने जो है बड़े बड़े मीडिया हाउसेस को ख़रीदा है, ये सब चीज़ें आपके नोट्स में नोटेड होनी चाहिए। तो अगर आप तो फिर जो है आप इसको अच्छे से कर पाएंगे। तो ओवरऑल मैं यहाँ पर इस वीडियो में तीन क्वेश्चन ही आपसे डिस्कस करवा पाऊंगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने Part A का सेक्शन ए देखा, अब Part A का सेक्शन बी जो है ये है, ठीक है।
इसमें भी यहाँ देखो, मैंने अभी पीछे कहा कि अगर आपने आईआर पढ़ा है तो भाई आपकी बल्ले बल्ले है। आईआर पढ़ने से इन्वेस्टमेंट जो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो आपका बहुत अच्छे से निकल के आता है। संघाई, ठीक है, मारियोपोल, ऋषि सुनक, ठीक है, ये, ये नाम आप नोट करके चलिए कि कौन-कौन है, ठीक है, कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, लिटरेचर वगैरह पे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, और, अ, जो आपके एलआईसी का जो मुद्दा था उससे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो आईआर तो इम्पोर्टेंट है ही, आईआर से क्वेश्चन है। और आपके ये, अच्छा ये क्वेश्चन क्या है पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि चूज एनी फाइव, आपको कम से कम दस एक ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है, या पाँच सात ऑप्शन तो होंगे ही होंगे, उनमें से पांच पे आपको लिखना है, ठीक है, और एक्सप्लेन करना है ब्रीफली, ठीक है। पांच नंबर का ये क्वेश्चन है, फिक्स पैटर्न है, ठीक है। जैसे कि इस साल मान लीजिए आपको तुर्के लिख के दे दे एक, इस साल मैंने मॉडल पेपर में जो दिया था रियासी डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, तो रियासी क्यों इंपॉर्टेंट था जम्मू कश्मीर का, ठीक है, वो दे दिया आपको, तो उस पर लिखो। तो ऐसे जो है टॉपिक्स आपको दिए जाएंगे, उसमें आपको ये बताना है कि ये न्यूज़ में थे क्यों, ठीक है। Choose any five of the following and explain briefly why they were in news. News में क्यों थे, ये चीज क्यों थे, क्यों थे का जवाब बताना है कि शंघाई इसलिए न्यूज में था, शंघाई इसलिए न्यूज में था। और अच्छी चीज ये रहेगी, अगर आपका ये पांच नंबर का क्वेश्चन है तो वन टू थ्री फोर और ऐसे फाइव करके पांच रीजन लिख के दो एग्जामिनर को, ताकि वो पांच में से पांच नंबर देने की पूरी कोशिश करे, नहीं तो चार नंबर दे के वो छोड़ देगा, ठीक है। अगर ऐसे क्वेश्चन है, पांच मार्क्स का क्वेश्चन है, क्यों न्यूज में थे, पांच कारण बता देंगे अगर आप उसका पॉइंट वाइज, तो पूरे पांच में से पांच नंबर आप यहाँ पे गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था सेक्शन बी। सेक्शन सी क्या रहा है, ठीक है, यहाँ पूरा का पूरा ग्रामर है। जैसे कि आप कह सकते हो कि अफेक्ट और इफेक्ट के अंदर क्या डिफरेंस होता है, एग्जैक्ट और एग्जैक्ट में जो है क्या डिफरेंस होता है, ऐसे कई जो क्वेश्चन है। और अगर आपको एग्जैक्ट ही क्वेश्चन वगैरह देखने हैं तो मैं मॉक टेस्ट वगैरह जो है एप्लीकेशन पे अपलोड रखता हूँ, उसमें से बहुत से ओपन रहते हैं, आप पूरे क्वेश्चन भी ठीक से देख पाएंगे। यहाँ मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि प्रीपोजिशन अच्छे से करके जाइए, टेंस अच्छे से करके जाइए, इंटरजेक्शन वगैरह जो होते हैं और जो वर्ड के बीच में डिफरेंसेस होते हैं जैसे कि अफेक्ट और इफेक्ट, ये वाला पूरा पोर्शन करके जाइए। इतना करके जाएंगे तो इंग्लिश ग्रामर से इससे ज़्यादा बाहर कुछ खास नहीं आता है, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन जो कि हमेशा से Convergent Journalism का फिक्स है कि आप इस पर्टिकुलर एक तो कोर्स में क्यों आना चाहते हैं ये करके जाइए, और journalism में क्यों आना चाहते हैं ये करके जाइए, ठीक है। Convergent Journalism आपको क्यों अच्छा लगता है, एक तो ये कर लेना, ठीक है, क्या है इसके अंदर Convergent Journalism मीनिंग क्या है ये आपको करके जाना है। journalism में क्यों आना चाहते हो, क्या उखाड़ दोगे journalism में आके, ये करके जाना है, ठीक है। सेक्शन डी ये भी हमेशा से फिक्स है, ये जो है लास्ट ईयर एक पूरी एक खबर आपको दे दी जाती है, उसको एक थोड़ा सा कंसाइज वे में करके, ब्रीफ करके आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेते हुए जो है पूरा एकदम वापस लिखना होता है, ठीक है। आपके यहाँ पे पूरी न्यूज़ लिखी रहेगी। लास्ट ईयर वेंकैया नायडू को लेकर जो है न्यूज़ लिख कर दी गई थी, ठीक है, ठीक है। तो ऐसी वेंकैया नायडू को लेकर खबर थी, कोई भी एक खबर आ सकती है जिसे कंसाइज करना होता है, जो अननेसेसरी डेटा है, जो रिपीटेड डेटा है उसे हटाना होता है और खबर को खबर के तरीके से लिखना होता है कि जैसे फाइव डब्ल्यू वन एच का जो अगर आपने रूल्स पढ़ा हो, ठीक है, उस हिसाब से अगर आप लिख दें, ठीक है, तो मज़ा ही आ जाएगा, ठीक है, कि सबसे पहले क्या घटा, कैसे हुआ, ठीक है, ये सब चीज़ें अगर आप उसमें इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है जो सबसे पहले जाना चाहिए, जो नया क्या है वो आप बताएंगे। सबसे पहले हम किसी भी खबर को ब्रीफली बताते हैं कि ये इस तरीके से हुआ, एक आइडिया आपकी हेडलाइन से चला जाता है, फिर आपके जो, जो आपकी लीड है उससे चला जाता है, फिर आप डिटेल में बताते हैं कि कैसे कैसे जो है हुआ। क्रोनोलॉजी वाला पार्ट जो है बाद में आता है, सबसे पहले जो है इशू आता है कि इशू हुआ क्या है, ठीक है। तो वेंकैया नायडू ने मेन जो बड़ी बात कही है उसको हम हेडलाइन में लेके आते हैं, फिर प्रोग्राम्स कहाँ हो रहा था वो बताते हुए हम बताते हैं कि इस टॉपिक पे यहाँ फलानी जगह प्रोग्राम हुआ था, उस समय वेंकैया नायडू ने ये कहा था, ठीक है। तो कोई भी ऐसी न्यूज़ आपकी उठा के दी जा सकती है, बस ये आपसे अंडरस्टैंडिंग देखी जाएगी कि आपको खबर का अंदाज़ा है कि नहीं है। प्रिंट मीडिया में आप खबर कैसे लिखी जाती है ये आपको पता होना चाहिए। अगर आप डेली बेसिस पे न्यूज़ पर पेपर पढ़ रहे हैं तो आपको फॉर्मूला याद करके जाने की ज़रूरत नहीं है कि फलने सर ने उस फलनी किताब में ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, वैसे न्यूज़ बना के आनी है, इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आप डेली बेसिस पे न्यूज़ पढ़ रहे हो तो अपना सेंस यूज़ कीजिए, अपने उस सेंस के बेसिस पर अगर आप न्यूज़पेपर मतलब न्यूज़ बना के आएंगे, ठीक है, जो भी आपको लिख के दिया है तो आप अच्छा ही बना के आएंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप जब भी न्यूज़पेपर पढ़ें तो इस चीज़ के लिए नहीं पढ़ें कि मुझे खबर जाननी है, बल्कि इस चीज़ को देखने के लिए भी पढ़ें कि ये खबर कैसे लिखी गई है, लिखने का तरीका क्या यूज़ किया गया है। तो ये नज़रिया अगर आपका रहेगा तो आप इजीली इस तरह के क्वेश्चन को जो है समझ पाएंगे, डील कर पाएंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हुआ, मैंने ब्रीफ करने की बहुत कोशिश की। तो इस तरीके से Part B के ए बी सी डी का मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है और इसको लेकर जो पूरी प्रिपरेशन है, मॉक टेस्ट वगैरह है, MEDIA EXAMS की एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। यहाँ आप मुझसे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। ये सारी लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और वेंकैया नायडू वाला जो आर्टिकल था, ठीक है, ये वाला, इसकी लिंक भी जो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूँ, ठीक है। और ये जो प्रीवियस ईयर का पेपर है जो मैंने आपको यहाँ डिस्कस करवाया है, Telegram Channel पे अवेलेबल है, ठीक है। ये हमारा Telegram Channel है MEDIA EXAMS नाम से, और उसका जो लिंक है IMC preparation करके है, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे जाइए डायरेक्टली, ये Convergent Journalism का पेपर जो है आप डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much, all the best.